हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? होप सो आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। स्वागत है आप सभी स्टूडेंट का ज्ञान सागर Classes में। ज्ञान सागर Classes एक एक्सक्लूसिव इंस्टीट्यूट है जो कि CMA के फाउंडेशन से लेकर के प्लेसमेंट तक की तैयारी आपको कराता है। यहाँ पर आपको CMA foundation, CMA intermediate, CMA final के साथ साथ कैंपस प्लेसमेंट की तैयारी करने को लेकर के भी सेशंस मिलते हैं। अगर मैं बात करूँ, इंडिया का सबसे बड़ा कैंपस प्लेसमेंट ट्रेनिंग प्रोग्राम भी चलाया जाता है, जहाँ पर आपको हाईएस्ट कैंपस प्लेसमेंट देखने को मिलते हैं। चलिए स्टूडेंट्स, अब हम बात करते हैं आपके एग्जाम को लेकर के। आपके एग्जाम पास आ रहे हैं, दिसंबर में आप लोग अपने एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो इसीलिए हम लोग एक सीरीज आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं जिसको हमने नाम दिया है MARGDARSHAN SERIES। इसमें टीचर्स आपको गाइड करेंगे कि किस तरीके से आपको अपनी एग्जाम की प्रिपरेशन करनी चाहिए, किस तरीके से आपको पढ़ना चाहिए, कौन से टॉपिक्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, कितना वेटेज आपको या टाइम के हिसाब से, मार्क्स के हिसाब से कौन से टॉपिक्स को आपको ज्यादा अच्छी तरह से देखना चाहिए। इन सभी बातों को लेकर के हम लोग आपको MARGDARSHAN SERIES के माध्यम से ये बताएँगे कि किस तरीके से अब रिमेनिंग टाइम जो बचा है उसमें आपको अपनी प्रिपरेशन करके और बहुत अच्छा स्कोर आपको अपने एग्जाम में लेना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की अपनी इस MARGDARSHAN SERIES का, और हम आज के, अ, इस सेशन में डिस्कस करेंगे कि CMA FOUNDATION में मैथमेटिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स सब्जेक्ट को लेकर के आपको किस प्रकार से अपनी प्रिपरेशन करनी है। चलिए देखेंगे अब। देखिए, फाउंडेशन में हम मैथमेटिक्स और स्टैटिस्टिक्स की अगर बात करते हैं तो मैथमेटिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स का जो पेपर है वो आपका 100 मार्क्स का पेपर है और इसमें आपके पास 50 एमसीक्यू देखने को मिलते हैं, जिसमें हर एक एमसीक्यू 2 मार्क्स का वेटेज रखता है। तो इस प्रकार से 100 मार्क्स आपके कवर होते हैं। और इसमें दो पार्ट डाले गए हैं मैथमेटिक्स स्टैटिस्टिक्स में, एक मैथ्स का पोर्शन है और एक स्टैट्स का पोर्शन है। मैथमेटिक्स का पोर्शन जो है वो 40 मार्क्स कवर करता है और स्टैटिस्टिक्स का पोर्शन जो है वो 60 मार्क्स कवर करता है। तो अब हम बात करते हैं इसके क्वेश्चंस को लेकर के। तो 40 मार्क्स और हर एक क्वेश्चन 2 मार्क्स का है, मतलब 20 क्वेश्चंस आपको मैथमेटिक्स में करने हैं एंड 30 क्वेश्चंस आपको स्टैटिस्टिक्स में करने हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड टॉपिक्स के बारे में कि कौन-कौन से टॉपिक्स आपको सबसे अच्छी तरह से देखने हैं। देखिएगा, सबसे पहले मैं मैथमेटिक्स में बात करता हूं तो यहाँ पर बेटा तीन प्रकार के, अ, जो टॉपिक्स हैं वो रखे गए हैं। एक है अर्थमेटिक को लेकर के, अलजेब्रा एंड नया पार्ट आपका जोड़ा गया है कैलकुलस को लेकर के। कैलकुलस का वेटेज जो है वो फाइव परसेंट, फाइव परसेंट यानी कि, अ, जो आपका टोटल मार्क्स है फाइव परसेंट, मतलब पाँच नंबर का आपका पार्ट है। अब स्टूडेंट के मन में सवाल ये आना चाहिए कि सर टू मार्क्स के हिसाब से तो या तो सिक्स मार्क्स की कवरेज होनी चाहिए या फिर फोर मार्क्स की कवरेज होनी चाहिए। यहाँ पर एक अप्रोक्सीमेट परसेंटेज दे रखा है, आपको इसको कंसिडर इस हिसाब से करना है। तो इसका मतलब आप five percent, five, five percent के अप्रोक्सीमेट ये बोल सकते हैं कि सर या तो टू क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे या इसमें से थ्री क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। अगर आपके टू क्वेश्चंस हैं तो मतलब फोर मार्क्स कवर हुए और थ्री क्वेश्चंस हैं तो आपके सिक्स मार्क्स कवर हुए। तो या तो टू क्वेश्चंस आएँगे इस सेक्शन में से या थ्री क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो सबसे ज्यादा पोर्शन आपको अलजेब्रा से देखने को मिल रहा है और उससे कम आपको अर्थमेटिक्स में देखने को मिल रहा है। इसके बाद स्टैटिस्टिक्स वाले सेक्शन के अंदर स्टैटिस्टिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डेटा, जो कि पूरा का पूरा चैप्टर आपका थ्योरी से रिलेटेड है और ये जो कवरेज करता है वो फाइव परसेंट कवरेज करता है। इसके अलावा मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी और डिस्पर्सन बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि कवर करता है फिफ्टी परसेंट मार्क्स को। कोरिलेशन रिग्रेशन ये दो चैप्टर्स हैं जो कि फिफ्टी परसेंट मार्क्स को कवर करते हैं। प्रोबेबिलिटी काफी इंपॉर्टेंट, यानी इकलौता चैप्टर, अकेला चैप्टर फिफ्टीन परसेंट मार्क्स को स्कोर कर रहा है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए प्रोबेबिलिटी। इसके बाद इंडेक्स नंबर टाइम सीरीज जो है वो टेन मार्क्स कवर करता है। इसमें मैं आपको बता दूं सबसे ज्यादा जो कवरेज आपको एग्जाम में देखने को मिलेगी वो इंडेक्स नंबर को लेकर देखने को मिलेगी। इंडेक्स नंबर में से आपको क्वेश्चन ज्यादा देखने को मिलेंगे। तो ये मैंने आपको एक बार सिलेबस के बारे में बताया कि अपने सिलेबस में क्या-क्या चीजें हैं। अब इसको और भी डिटेल के अंदर हम समझते हैं कि क्या सारे टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं और कैसे आपको पढ़ने हैं। चलिए अब मैं बात करता हूं, तो इसके अंदर मैंने बात करी साहब फोर्टी परसेंट जो वेटेज है वो मैथमेटिक्स सेक्शन की है और सिक्सटी परसेंट वेटेज जो है वो स्टैटिस्टिक्स वाले पोर्शन की है। अब हम बात करते हैं इसकी डिटेल के अंदर। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं मैथमेटिक्स के अंदर अर्थमेटिक वाले सेक्शन के। देखिए अर्थमेटिक वाले सेक्शन में आपको चार चैप्टर्स दे रखे हैं, फोर चैप्टर्स आपको दे रखे हैं। पहला चैप्टर है रेशियो, वेरिएशन एंड प्रोपोर्शन को लेकर के। तो इसमें मैं आपको बता दूं रेशियो के अंदर मैंने आपको जैसा कि मैराथन क्लास में भी बताया हुआ है कि आपके तीन टाइप के क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। एक तो आपके प्रूफ करने वाले रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, एक इनकम एंड एक्सपेंडिचर के होते हैं, एक टाइप्स ऑफ रेशियोज के क्वेश्चन होते हैं। एक आपका एज से रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिलता है, वो आपको अलग से और देखने को मिल सकता है। प्रपोर्शन को लेकर के एक सिंपल टाइप के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं जिसमें प्रॉपर्टीज ऑफ प्रपोर्शन की हो गई, मीन प्रपोर्शन के क्वेश्चंस हो गए, और जो प्रपोर्शन में फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ प्रपोर्शन को पहचानने वाली बात होती है, इस तरीके से क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। तो मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि इसमें से एक क्वेश्चन आपको रेशियो से देखने को मिलेगा और एक क्वेश्चन आपको प्रपोर्शन से देखने को मिलेगा।
आपके मन में सवाल एक और आएगा कि सर एक ही क्वेश्चन, क्योंकि इतना बड़ा चैप्टर हमने पढ़ा, एक क्वेश्चन मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि यहाँ पर जो भी चैप्टर्स आपको मैथमेटिक्स में दे रखे हैं उसको डिवाइड किया गया है, मतलब रेशियो अलग पार्ट में पढ़ा जाता है, प्रपोर्शन अलग पार्ट में पढ़ा जाता है। इसी प्रकार से अगर मान लीजिए मैं अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन की बात करूंगा तो ये भी अपने आप में दो सेपरेट चीजें हैं, अर्थमेटिक अलग है, ज्योमेट्रिक अलग है। तो total number of question examiner आपको 20 दे सकता है। तो कवरेज मैं अभी आपको थोड़ी देर में समझाऊंगा कितनी होगी, लेकिन आपको मैं एक्सपेक्टेशन अपनी बता रहा हूं, उससे आपको समझना है। चलिए इसमें हम बात भी करेंगे कि कौन सा चैप्टर जो है वो इंपॉर्टेंट है, कौन सा लेस इंपॉर्टेंट है। तो रेशियो प्रपोर्शन में से सवाल आपको कंफर्म देखने को मिलेगा, वेरिएशन में से हो सकता है क्वेश्चन देखने को ना मिले, तो वेरिएशन जो है वो थोड़ा सा लेस इंपॉर्टेंट टॉपिक को मैं कहूंगा। इसके बाद हम बात करते हैं time value of money and annuity के कंसेप्ट को लेकर के बात करते हैं। तो इसमें टाइम वैल्यू ऑफ मनी के अंदर मैं बात करूं तो simple interest and compound interest के दो चैप्टर्स आप पढ़ते हैं, सिंपल इंटरेस्ट अलग एंड कंपाउंड इंटरेस्ट अलग। इसमें भी जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट मैं कहूंगा तो वो रहेगा आपका कंपाउंड इंटरेस्ट का। इसमें से आपको क्वेश्चन दो या तीन भी देखने को मिल सकते हैं। तो ये सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट का चैप्टर आपका इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसके बाद हम बात करते हैं arithmetic progression and geometric progression की। इसमें से भी क्वेश्चन आपको 100% देखने को मिलेगा और यहां पर भी मैं आपको कह रहा हूं तीन क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, जहां मैं बात करता हूं कि तीन क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकते हैं, इसका मतलब वो चैप्टर क्या है, इंपॉर्टेंट पार्ट में कवर होता है। मैंने यहां पर बात करी टू क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, यहां पर तीन क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकते हैं और इसमें भी आपको तीन क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं। इसके बाद टाइम एंड डिस्टेंस की बात करते हैं, बहुत ही सिंपल कैलकुलेशन है। तो टाइम एंड डिस्टेंस को लेकर के नया इस बार चैप्टर जोड़ा गया है नए सिलेबस के अंदर, तो इसमें से आपको एक क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। इस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूं तो इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके इंटरेस्ट कैलकुलेशन और एपी और जीपी का आपके टॉपिक हो जाते हैं। चलिए अब इसके अंदर हम जो अर्थमेटिक की है उसके बाद हम बात करते हैं एल्जेब्रा वाले सेक्शन की। देखिए एल्जेब्रा सेक्शन में आपको चार टॉपिक्स दिए गए हैं, मैं आपको बता दूं चारों ही टॉपिक इंपॉर्टेंट हैं। 20% मार्क्स इसके अंदर कवर हो रहा है, तो इसका मतलब 20% का मतलब 20 नंबर का मतलब 10 क्वेश्चन आपको इसमें से देखने को मिलेंगे। 10 क्वेश्चन बड़े क्वेश्चन हो गए। तो देखिएगा इसमें बात करते हैं set theory of Venn diagram. तो इससे मैं एक्सपेक्ट करता हूं दो क्वेश्चंस तक आपको देखने को मिल सकते हैं। इंडिसेस एंड लॉगरिथम तक ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसमें आपको थ्री क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं। परमुटेशन कॉम्बिनेशन में three questions and quadratic equation में टू क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर बात करते हैं सेट थ्योरी की। सबसे पहले सेट थ्योरी को की कैलकुलेशंस के लिए आपको सेट थ्योरी चैप्टर को पढ़ने के लिए, क्योंकि ये नया चैप्टर है, कभी मैथमेटिक्स बेसिक अपन टेंथ क्लास तक में नहीं देखते हैं इसको, तो इसके अंदर आपको वेन डायग्राम से कैलकुलेशन सॉल्व कैसे करी जाती है ये, और सेट थ्योरी के अंदर कौन सी टर्म को क्या बोला जाता है। तो जैसे यहाँ पर इक्वल सेट क्या होते हैं, इक्वलेंट सेट क्या होते हैं, सेट बिल्डर फॉर्म क्या होती है, और इनफाइनाइट सेट क्या होते हैं, फाइनाइट सेट क्या होते हैं, सबसेट क्या होते हैं, यूनिवर्सल सेट क्या होते हैं। तो ये सारी चीजें आपको टर्म्स आपको पता होनी चाहिए। तो इन टर्म्स में से एक एमसीक्यू क्वेश्चन बनेगा। इसके अलावा एक आपको यूनियन और इंटरसेक्शन को लेकर के मैंने बात की थी, जहाँ पर मैंने कुछ वेन डायग्राम्स आपको बना रखे हैं और आपने पढ़े भी होंगे। तो वेन डायग्राम्स को लेकर के एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है। तो एक मैंने आपको बताया इसके अंदर वेन डायग्राम को लेकर के, और यानी कि यूनियन और इंटरसेक्शन वाली बात, और सेट थ्योरी के अंदर मैंने आपको जो बताई वो क्या है, टाइप्स इसके जितने भी universal set, finite set, infinite set, उनको लेकर के अपनी टर्म्स पता होनी चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक की मैं बात करता हूं इंडिसेस एंड लॉगरिथम। देखिए indices and logarithm important chapter है, क्वेश्चन आएगा ही आएगा और ज्यादा क्वेश्चन तीन या चार भी हो सकते हैं। इसमें लॉगरिथम में से आपको दो क्वेश्चन, इंडिसेस से भी दो क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। इसमें कुछ आइडेंटिटीज हैं वो बेटा वो आपको याद होनी चाहिए और आइडेंटिटी की मदद से आपको ये चैप्टर सॉल्व करना होता है, तो आइडेंटिटीज आपको याद होनी चाहिए। इसके बाद हम बात करते हैं परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन वाले पार्ट की। देखिए परमुटेशन कॉम्बिनेशन इंपॉर्टेंट चैप्टर है, यहां भी मैं आपको कहूंगा थ्री टू फोर क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिल सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान से इसको पढ़ना है। देखिए यहाँ पर परमुटेशन का मतलब होता है अरेंजमेंट को लेकर के, कॉम्बिनेशन का मतलब होता है सिलेक्शन को लेकर लेकर के। तो परमुटेशन जो है यहाँ से भी अलग दो क्वेश्चन कवर हो सकते हैं, कॉम्बिनेशन अलग यहाँ से भी दो क्वेश्चन कवर हो सकते हैं। तो इस पार्ट को आपको बहुत अच्छी तरह पढ़ना है, कॉम्बिनेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कॉम्बिनेशन में पहले सिलेक्शन होता है, उसके बाद उसका अरेंजमेंट होता है। तो इसके क्वेश्चंस आपको जरूर से अच्छी प्रैक्टिस बनानी है, ये इंपॉर्टेंट पार्ट में कवर होगा। इसके बाद क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो है वो टू मार्क्स का कवर करता है, तो दो क्वेश्चन सॉरी कवर करते हैं, फोर मार्क्स को लेकर के मैं बात कर रहा हूँ। तो इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन में नॉर्मल इक्वेशंस आपके सामने आती है जिसको सॉल्व करना होगा और एक्स की दो वैल्यूज निकालनी होगी। या नेचर ऑफ रूट्स को लेकर के क्वेश्चन बन सकते हैं कि रियल रूट है, नॉन रियल रूट है, इक्वल रूट है, और इसके अलावा इक्वेशन सॉल्व करके एक्स की वैल्यू निकलवा सकता है। ये कुछ ऑप्शंस हैं। इसमें हिट एंड ट्रायल मेथड से भी बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी रहती है क्वेश्चंस को सॉल्व करने की, बनाने की। तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन चैप्टर आपको इस तरीके से देखना है। इसके बाद बात करते हैं हम कैलकुलस वाले पार्ट की। देखिएगा कैलकुलस वाले पार्ट में हम बात करते हैं, एक तो है आपके ये दो part, revenue and cost function को लेकर के। देखिए यहाँ पर एक कंसेप्ट हम पढ़ते हैं डिफरेंशिएशन को लेकर के। तो रेवेन्यू और कॉस्ट को लेकर के किस प्रकार की स्ट्रेटेजी किसी प्रोड्यूसर या कस्टमर के द्वारा बनाई जाती है उसको लेकर के बात की जा रही है। देखिए हर प्रोड्यूसर का उद्देश्य होता है एक रेवेन्यू को मैक्सिमाइज करना और कॉस्ट को लेकर के होता है मिनिमाइज करना। तो किसी भी फंक्शन को, चाहे वो रेवेन्यू फंक्शन हो या कॉस्ट फंक्शन हो, उसको मिनिमाइज करना हो या मैक्सिमाइज करना हो, उसको लेकर के हमने डिफरेंशिएशन के अंदर कंसेप्ट पढ़ रखे हैं। तो उसके थ्रू आपको ये क्वेश्चन बनाने हैं। ये इंपॉर्टेंट पार्ट में कवर होगा, इसका मतलब इसमें से आपको जरूर एमसीक्यू क्वेश्चन देखने को मिलेगा।
इसमें से मैं बात कर लेता हूं, दो क्वेश्चन आपको यहां देखने को मिल सकते हैं। ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक से आपको एक क्वेश्चन देखने को मिल सकता है और ये कैलकुलस एप्लीकेशन में जो लिमिट्स एंड कंटिन्यूटी वाला पार्ट है इसमें से एक क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे इंपॉर्टेंट पार्ट की, तो ये रेवेन्यू कॉस्ट फंक्शन जो है वो इंपॉर्टेंट पार्ट है, बाकी थोड़े से इररिलेवेंट से हैं। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं अपने स्टैटिस्टिक्स वाले पोर्शन में। स्टैटिस्टिक्स में सबसे पहले आती है basic statistical representation of data, जो कि इसकी थ्योरी को लेकर के बात करते हैं। तो थ्योरी सेक्शन के अंदर आपको सिर्फ इसकी थ्योरी की रीडिंग करनी है, रीडिंग करके जो टर्म्स हैं वो आपको समझनी है और एमसीक्यू क्वेश्चन सॉल्व करके उसकी प्रैक्टिस बनानी है। मींस एमसीक्यू क्वेश्चन आप करेंगे तो वो थ्योरी में जो पढ़ा है वो आपको रिकॉल हो जाएगा और आप उसको अपने आप से भी लिख सकते हैं। रटना कुछ है नहीं, आपको बस टर्म्स पढ़ करके समझनी है, देखना है लिखा क्या है, और उसके बाद एमसीक्यू क्वेश्चन में आपको जो चार ऑप्शन है उसमें मोस्ट प्रोबेबल आंसर जो होगा या आपके पास याद रहेगा तो आप उसको आसानी से अटेम्प्ट कर सकेंगे। मतलब मेरे कहने का ये कि थ्योरी को रटने के हिसाब से नहीं पढ़ना है, समझने के हिसाब से पढ़ना है और समझ करके, ताकि उसमें से अगर कोई पैराग्राफ आपने पढ़ा और कोई क्वेश्चन बनाया गया तो आप उस ऑप्शन का जवाब दे सकें। इस पॉइंट ऑफ व्यू से उस कंसेप्ट को पढ़ना और अंडरस्टैंड करना है। चलिए नेक्स्ट अपन अब आगे की बात करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर आपके सामने आता है सेंट्रल टेंडेंसी एंड डिस्पर्सन का। देखिए बेटा, दो चैप्टर हैं, सेंट्रल टेंडेंसी और डिस्पर्सन। सेंट्रल टेंडेंसी में अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे relationship between mean median mode, ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसके अलावा मीन मीडियन मोड की कैलकुलेशन जो है वो भी इंपॉर्टेंट पार्ट है। एक कंबाइंड मीन जो है वो आपका इंपॉर्टेंट पार्ट है। लेस इंपॉर्टेंट में अगर बात करें तो ज्योमेट्रिक मीन निकालना, हार्मोनिक मीन निकालना, ये आप थोड़ा सा देख सकते हैं। अदरवाइज ये चैप्टर पूरा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से इसको देखना है। तो मैंने आपको बताया रिलेशनशिप के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, मिल सकते हैं इस अटेम्प्ट के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। इसके अलावा मीन मीडियन मोड के क्वेश्चन तो मैं कुछ नहीं कहूंगा, ये तो आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं कि मीन मीडियन मोड कैलकुलेट करना सीखोगे तो ही डिस्पर्सन समझ में आएगा, तो ही आगे की बातें समझ में आएंगी। तो ये तो बिल्कुल बेसिक है। इसके अलावा कंबाइंड मीन के, करेक्टेड मीन के सवाल या relationship between mean median mode, ये इंपॉर्टेंट सेक्शन है, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। इसमें थ्योरी पार्ट भी कवर होगी। थ्योरी पार्ट के लिए भी आप इसके अंदर अगर आपने कंसेप्ट पढ़ा है, ध्यान से समझा हुआ है, तो उसमें से क्वेश्चन बना करके वो पूछ सकता है, जिसका जवाब आपको देना आना चाहिए। इसके बाद अगर मैं बात करूं डिस्पर्सन, तो डिस्पर्सन को सॉल्व करने के लिए डिस्पर्सन का मतलब होता है डेविएशन। देखिए सेंट्रल टेंडेंसी में हम मिड वैल्यू निकालते हैं, मींस एवरेज वैल्यू निकालते हैं, और एवरेज वैल्यू के बीच में जो एक्चुअल डेटा है और एवरेज वैल्यू का डेटा है उसमें डिस्पर्सन चेंज या वेरिएशन कितना है, इस बात का पता हम डिस्पर्सन चैप्टर से लगाते हैं। अब डिस्पर्सन के अंदर जो है इंपॉर्टेंट पार्ट में इसके अंदर हम जो पढ़ते हैं वो क्या-क्या पढ़ते हैं, रेंज पढ़ते हैं, quartile deviation, mean deviation, standard deviation पढ़ते हैं। इंपॉर्टेंट है मीन डेविएशन और स्टैंडर्ड डेविएशन, इसका सवाल देखने को मिलता है, ये आपको बड़े ध्यान से पढ़ना है। एक relationship between mean deviation, quartile deviation और स्टैंडर्ड डेविएशन, ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, ये आपको ध्यान से देखना है।
रेंज का सवाल आपको देखने को नहीं मिलेगा, क्वार्टाइल डेविएशन में भी आपको मिल सकता है, इस पॉइंट ऑफ व्यू से इसको देखना है। इसके अलावा मैंने आपको स्टैंडर्ड डेविएशन बताया ही, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो इसको सेपरेटली बता रखा है कि स्टैंडर्ड डेविएशन है, इसकी कोफिशिएंट की वैल्यू आप कैसे निकालते हैं। देखिए इस डिस्पर्सन वाले चैप्टर में एक पार्ट और कवर होता है स्क्यूनेस का। स्क्यूनेस वाले पार्ट में मेरी बात को बड़े ध्यान से सुनना, इसमें तीन प्रकार के जो कैलकुलेशंस बताई गई हैं, जिसमें कार्ल पियर्सन है, बाउले है और कैली का मेथड है, और उनसे फॉर्मूले कैसे बनते हैं स्क्यूनेस को कैलकुलेट करने के। बस केवल फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है बेटा, फॉर्मूले में पुट करने के लिए वैल्यू क्वेश्चन में गिवन होगी, वैल्यू को पुट करके सिर्फ आंसर निकालना होगा। तो स्क्यूनेस में मैंने आपको बताया क्या कि केवल आपको फॉर्मूलाज याद होने चाहिए इसके स्क्यूनेस को कैलकुलेट करने के और कोफिशिएंट वैल्यू को कैलकुलेट करने के। अच्छा, तो यहाँ पर मैं अगर सेंट्रल टेंडेंसी की बात करता हूँ तो तीन से चार क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। सिमिलरली यहाँ पर भी तीन से चार क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। चलिए नेक्स्ट आगे की बात करते हैं। इसके बाद एक नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर आता है कोरिलेशन एंड रिग्रेशन का। कोरिलेशन और रिग्रेशन में कोरिलेशन का मतलब क्या है कि नहीं दो वेरिएबल के बीच में किस प्रकार का रिलेशन आपको दे रखा है, उस रिलेशन को डिफाइन मैथमेटिकल टर्म्स में कैसे करते हैं, वो अपन इस चैप्टर से कोरिलेशन से पढ़ते हैं। तो ये जो टर्म्स हैं कोरिलेशन में, उसमें इंपॉर्टेंट पार्ट है कार्ल पियर्सन मेथड से कोरिलेशन निकालना और रैंक डिफरेंस मेथड से कोरिलेशन निकालना। इसके अलावा आपने कंकरेंट डेविएशन मेथड इसमें और पढ़ा होगा, वो कंकरेंट डेविएशन मेथड को आप स्किप कर सकते हैं। अदरवाइज कार्ल पियर्सन और रैंक डिफरेंस मेथड जो स्पीयर्समैन का है उसको पढ़ना अनिवार्य है, क्वेश्चन आपको कंफर्म देखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो कोरिलेशन की कैलकुलेशन आपको आनी चाहिए और ये चैप्टर आपको ढंग से पढ़ा हुआ होना चाहिए। रिग्रेशन के अंदर अगर मैं बात करता हूं तो रिग्रेशन के अंदर एक, एक इक्वेशंस आपकी फ्रेम की जाती है जिसके थ्रू दो सीरीज के बीच में या दो वेरिएबल पार्ट के बीच में कोई भी प्रकार का रिलेशन दे रखा होता है तो उसकी वजह से कोई ना कोई एक मिसिंग वैल्यू होती है जिसकी वैल्यू हमको रिग्रेशन इक्वेशंस बना करके कैलकुलेट करनी होती है। तो वो इक्वेशंस कैसे बनाई जाती हैं वो फ्रेमवर्क आपको आना चाहिए और इसके अंदर जो बताई गई बातें हैं वो आपको प्रॉपर तरीके से इक्वेशन फ्रेम करनी आनी चाहिए। चलिए अब आ जाता है हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है प्रोबेबिलिटी। देखिए बेटा, प्रोबेबिलिटी एकमात्र चैप्टर है जो कि 15% मार्क्स सबसे हाईएस्ट स्कोर करता है अकेला। इसका मतलब मैं 16 मार्क्स काउंट करूं तो इसका मतलब आठ क्वेश्चन, आठ क्वेश्चन आपको जो है वो देखने को मिल सकते हैं, ठीक है ना। तो हर क्वेश्चन टू मार्क्स का, इसका मतलब 16 नंबर कवर हो गए अप्रोक्सीमेट, तो आपको सेवन टू एट क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। प्रोबेबिलिटी बहुत बड़ा चैप्टर है, इसमें कॉइन से रिलेटेड प्रॉब्लम, कार्ड से रिलेटेड, अपनी डाइस से रिलेटेड प्रॉब्लम, इसके अलावा कॉइन हो गया, डाइस हो गया, बॉल से रिलेटेड प्रॉब्लम ये आपको देखने को मिलती है। तो इसमें एक प्रॉब्लम आपको कॉइन से या डाइस से रिलेटेड डेफिनेट मिलेगी। दूसरी एक कॉम्बिनेशन यानी सिलेक्शन को लेकर के बात की जाती है, तो इसमें आपको कार्ड से रिलेटेड प्रॉब्लम देख, डेफिनेट देखने को मिलती है। एक आपको थ्योरम्स पढ़ी है, ऑड्स थ्योरम और बेस थ्योरम, इसमें से कोई भी एक थ्योरम आपको जरूर देखने को मिलती है और इसके अलावा रैंडमली कोई भी क्वेश्चन बन सकता है। इसमें मैंने कुछ थ्योरम आपको एडिशन सब्ट्रैक्शन की थ्योरम भी पढ़ाई थी, तो वो भी आपको देखने को मिलती है। तो जो मैंने पार्ट आपको स्पेसिफिक बताया उसमें से एक एक क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा। इसके अलावा जो अगर क्वेश्चन दो तीन बच जाते हैं उसमें कोई भी चीज आ सकती है। तो ये पूरा ही चैप्टर इंपॉर्टेंट है। मैं आपको कहूंगा प्रोबेबिलिटी को तो बहुत ढंग से पढ़ के जाओ, आठ सात आठ क्वेश्चन तो आपको इसमें से ही देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको इसको पूरा पढ़ना है, ठीक है ना। प्रोबेबिलिटी में तो कोई चीज स्किप नहीं करनी। आठ क्वेश्चन मैं बोल रहा हूं, दस भी हो सकते हैं। ये एक अप्रोक्सीमेट वैल्यू लिख रखी होती है परसेंटेज टर्म में कि कितना स्कोर रहेगा, लेकिन इससे ज्यादा भी हो सकता है, आपको अकॉर्डिंगली पढ़ करके जाना है। अब इसके बाद आखिरी चैप्टर की हम बात करते हैं जो कि है इंडेक्स नंबर और है टाइम सीरीज। देखिए इंडेक्स नंबर में हम बात करें तो इंडेक्स नंबर जो है ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है, ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है, मतलब आपको इसको तरीके से पढ़ना है इंडेक्स नंबर को। और इंडेक्स नंबर में बेसिकली जो अलग-अलग मेथड्स आपके प्राइस इंडेक्स या क्वांटिटी इंडेक्स को कैलकुलेट करने के लिए बताए गए थे, जिसमें आपने फिशर का इंडेक्स मेथड देखा था, तो इस तरीके से बाउले का इंडेक्स देखा था, कैली का इंडेक्स मेथड देखा था। तो ये जो कैलकुलेशन आपने इंडेक्स नंबर को कैलकुलेट करने के लिए देखी है, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। मतलब ये चार पांच कैलकुलेशन जो हैं वो डेफिनेट पूछी जाती हैं, वही इंपॉर्टेंट पार्ट में है। टाइम सीरीज को आप स्किप कर सकते हैं, जरूरी नहीं आए और आ भी जाएगा तो बहुत ही आसान चीज है, आप इसको कर लेंगे। लेकिन इस सेक्शन के अंदर इंपॉर्टेंट पार्ट मैंने क्या बोला, टाइम इंडेक्स नंबर जो है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आपको बड़े ध्यान से देखना है। चलिए, तो ये जो हमारा मार्गदर्शन सीरीज के अंदर आपने मेरा वीडियो देखा, इसके अंदर मैंने आपको बताया कि कौन सा पार्ट इंपॉर्टेंट है, कौन से को कितना वेटेज देना है। देखिए बेटा एक बात और बता देता हूं मैं, स्टैटिस्टिक्स वाले सेक्शन में लगभग सब इंपॉर्टेंट है। देखो एक तो कवरेज भी तीस मार्क, तीस क्वेश्चंस और साठ नंबर की कवरेज है, और इसमें चैप्टर भी लिमिटेड ही है। Central tendency, dispersion, correlation, regression, probability और इंडेक्स नंबर, हर चैप्टर की वेटेज अपने आप में बड़ी है। लेकिन वहां अगर मैथमेटिक्स में बात करते हैं तो सिंपल कंपाउंड इंटरेस्ट अलग अलग है, एपीजीपी अलग अलग है, परमुटेशन कॉम्बिनेशन अलग है, इंडिसेस लॉगरिथम अलग है, रेशियो प्रपोर्शन अलग है, सेट थ्योरी अलग है, कैलकुलस वाला पार्ट अलग है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन अलग है। तो उसमें बहुत सारे नंबर ऑफ चैप्टर्स हैं और वेटेज केवल 40 मार्क्स का है। तो अगर आप टारगेट बनाते हैं तो पहला टारगेट आप स्टैटिस्टिक्स को कवर करें, अच्छी तरीके से कवर करें, और स्टैटिस्टिक्स में कोई भी चीज नहीं छूटनी चाहिए, बहुत अच्छे से एमसीक्यू आपके करे हुए होने चाहिए। मैथमेटिक्स के अंदर जो मैंने इंपॉर्टेंट बताए हैं, जिसमें से तीन-तीन क्वेश्चंस आने के चांसेस हैं, उसको जरूर से आप देख करके जाएँ। अगर मान लीजिए आप सेलेक्टेड स्टडी कर रहे हैं तब, और अगर आप कंप्लीट पढ़ रहे हैं तो भी आपको सीक्वेंस ऐसा ही रखना चाहिए, पहले स्टैट्स पढ़ो फिर मैथमेटिक्स पढ़ो, उसमें भी जो चैप्टर मैंने इंपॉर्टेंट बताए हैं पहले वो पढ़ो। जो इंपॉर्टेंट मैं आपको बता रहा हूँ ना, इसका मतलब उसमें से जितना एक्सपेक्टेशन है उससे ज्यादा भी क्वेश्चन बन सकते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि कोई पर्टिकुलर चैप्टर में से कोई क्वेश्चन ना पूछा जाए, बट जो मैंने इंपॉर्टेंट बोले हैं मैथमेटिक्स में उसमें डेफिनेट क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको देखना है। तो मैं एक बार और बता देता हूँ मैथमेटिक्स में क्या इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको बताया टाइम वैल्यू मनी और एपीजीपी का टॉपिक, इसके अलावा मैंने बताया indices and logarithm and permutation combination, और इसके अलावा मैंने बताया रेवेन्यू एंड कॉस्ट फंक्शन। तो ये मैंने जो इंपॉर्टेंट पार्ट आपको बताए हैं ये आपको जरूर से अच्छी तरीके से देख करके जाने हैं। तो होप सो आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा, तो आप जरूर से इसको लाइक करें। कोई भी आपको परेशानी लगती है, प्रॉब्लम लगती है, कमेंट सेक्शन में लिख करके आप मेरे से पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई आपको मिलेगा। और आपके एग्जाम को लेकर के all the best, best of luck students. अपनी तैयारी अच्छे से करें, मेहनत करें। बहुत कम समय आपके एग्जाम को लेकर के अब बचा हुआ है, तो जितनी मेहनत हम अब कर सकते हैं वो एकदम आप तरीके से करें। इसके बाद मैं अगर बात करूँ तो ज्ञान सागर क्लासेस आपको मैराथन क्लासेस प्रोवाइड कर रहा है, जिसको आप यूट्यूब पे जाकर के लाइव सेक्शन में देख सकते हैं और सारी अपनी तैयारी को स्ट्रांग बना सकते हैं। इसके अलावा मैं बात करूँ तो हमारी, अ, टेस्ट सीरीज भी आने वाली है और टेस्ट सीरीज आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देखने को मिलेगी। तो कोई भी स्टूडेंट ज्ञान सागर क्लासेस के दिए गए नंबर्स पे कॉल करके अपने आप को रजिस्टर करवा सकता है और टेस्ट सीरीज दे सकता है। टेस्ट सीरीज मैं बता देता हूँ, पार्ट टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है, फुल टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है। और पार्ट टेस्ट सीरीज, अ, जो है वो स्टार्ट हो रही है आपकी एक दिसंबर से स्टार्ट होगी और इसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट आपको भी मिलने वाली है और अकॉर्डिंगली आप इसकी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। तो, अ, students all the best, best of luck और अपनी एग्जाम को बढ़िया से आप तैयार करें। चलिए आज के सेशन में इतना रखते हैं, मिलते हैं आगे। धन्यवाद।